जय हिंद दोस्तों। तो आज हम क्या कि अपने जो ट्वेल्थ शेड्यूल्स है Indian Constitution के अंदर में उसकी ट्रिक देखेंगे। तो यहाँ पर जो हमारी ट्रिक है ना शेड्यूल्स को याद करने की, वो है TEARS OF OLD PM। तो यहाँ पर क्या है कि जो बारह शेड्यूल्स है, आप इसको ऐसे याद करना, ये हो गए हमारे TEARS OF OLD PM। तो जैसे टी हमको बताता है इंडिया की टेरिटरी के बारे में, ई का मतलब होता है इमोल्यूमेंट्स यानी कि ये सैलरी के बारे में बताता है, ए का मतलब हो गया अफर्मेशन यानी कि ये ओथ के बारे में बताता है, आर का मतलब हो गया राज्यसभा यानी कि राज्यसभा से रिलेटेड है, और जो फिफ्थ है यानी कि एस हमको बताता है शेड्यूल एरिया जो इंडिया के अंदर में, लेकिन यहाँ पर कुछ एक्सेप्शन देखने को मिलता है। जैसे यहाँ पर चार राज्य है हमारे, जैसे मेघालय, मिजोरम, त्रिपुरा, असम। तो इसकी जो ट्रिक है ना इन चार राज्यों की, ये है ममता। तो यहाँ पर एम से हो गया मेघालय, मिजोरम, त्रिपुरा और असम। तो दोस्तों यहाँ पर क्या है कि हमारा मणिपुर नहीं है, तो यहाँ पर आप ऐसे याद रखना कि जो हमारा ये नॉर्थ ईस्ट वाला रीजन है ना, ये क्या है कि बहुत ज़्यादा अमीर देश है, तो मतलब, मतलब अमीर रीजन है यहाँ पर। तो यहाँ पर क्या है कि पैसे की कमी नहीं है, तो यहाँ पर मणिपुर को इंक्लूड नहीं करा क्योंकि यहाँ पर मणिपुर के पास में बहुत ज़्यादा पैसा है और बाकी चार क्या है गरीब है। अब यहाँ पर देखेंगे हम अपना सिक्स यानी कि ओ, ये क्या है कि हमारे जो ट्राइबल एरियाज है ये उसको बताता है। अब एफ हमको बताता है फेडरल लिस्ट के बारे में, यानी कि जो हमको तीन लिस्ट देखने को मिलती है ना, सेंट्रल लिस्ट, स्टेट लिस्ट और कॉन्करेंट लिस्ट के बारे में बताता है। एट्थ शेड्यूल हमको बताता है ओ यानी कि ऑफिशियल लैंग्वेज से। नाइन्थ शेड्यूल जो एल है वो हमको बताता है लैंड रिकॉर्ड्स के बारे में। जो टेंथ शेड्यूल है वो हमको बताता है डिफेक्शन, यानी कि ये क्या है कि फिफ्टी सेकेंड अमेंडमेंट 1985 में करा था, ये तब ऐड करा गया था। अब हमारा क्या है कि इलेवंथ शेड्यूल और ट्वेल्थ शेड्यूल एक पंचायत को बताता है, एक म्युनिसिपैलिटी को बताता है। जो पंचायत है वो सेवेंटी थर्ड कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट करा गया था 1992 में, और उसके अगले साल क्या है कि सेवेंटी फोर्थ अमेंडमेंट करा था 1993 में। तो दोस्तों ये हमारी TEARS OF OLD PM जो हमारी यहाँ पर क्या है कि बारह शेड्यूल्स की ट्रिक है। सो दोस्तों ऐसे ही और ट्रिक्स अगर आपको जाननी है तो चैनल को लाइक करें, कमेंट करें और सब्सक्राइब करें। So thank you guys.